मैं इस वक्त आंधुप्रदेश के कडपपा के पुलिवेंदुला में हूँ पुलिवेंदुला वो सीच है नारि राज्य के मुख्यमंत्री जगनमोहनरेड़ी खुब चुनावी मैदान में है मैं उसी पुलिवेंदुला के गाउं एपटला में हूँ जहां पे किसानों की कुछ समस्या है, उनकी वो समस्या है कि ये सारे किसान जो हैं, वो कैश क्रॉप का काम करते हैं, और उनकी एक प्रॉब्लम ये है कि उनको अभी सरकार की तरफ से drip irrigation के लिए subsidy मिला करती थी, लेकिन धीरे धीरे वो subsidy मिलना बंद हो गई, इससे ये किसान यह बहुत ही आक्रोशित हैं, आप ये देख रहे हैं कि मैं केले के एक बगीचे में खड़ी हुई हूई हूँ, केले के चारों तरफ पेड हैं, और आप ये देखिए कि यहां पे drip irrigation के तहट पूरी सिचाई की व्यवस्था की गई है, और इन किसानों की समस्या ये है कि कई बा चाहिए, जो उनको हक मिलना चाहिए, वो हक नहीं मिलता है, मैं आपको अपने दर्शकों को एक बात बता दूँ, कि आंदरप्रदेश सरकार की ये पहले योजना रही है, कि जो 10 एकर से छोटे किसान थे, उन लोगों को 3 एकर के लिए सरकार मदद दिया करती थी, उनको 90 प बंद कर दी गई ही, उसके बाद जब जगन मोहन सरकार आई तो उनोंने ये सबसिडी बंद कर दी गई, इन किसानों का कहना है कि पिछले 6 महिने में से इनको सबसिडी जब चुनाव सर पे आये तो सबसिडी देना दुबारा से चालू किया, लेकिन अभी चू की आचार अंगिता लगी हुई है, तो ये इनको सबसिडी फिर से बंद हो गई है, तो ये किसान इस चीज को लेकर बहुत ही आंदोलित है, आईए मैं कुछ किसानों से बात करती हूँ, का नाम क्या है और आपकी क्या प्रॉब्लम है, ओल रडी, ड्रिप इरिगेशन माग, प्रॉब अच्छा एक बात बताईये कि आप लोग यहां पे किस-किस चीज की खेती करते शाहिए, अपना नाम बताईये, रमेश, अच्छा, रमेश, रमेश, चीनी, बताई, करींगर, मेरा पानीवन्टिति बनाना, ओरेंज, पुमग्रनेट, पापाया, टमाटो और मिर्शी, आपको जब नाइडू सरकार थी, तो आप लोगों को यहाँ पे सबसीडी मिलती थी, अब यह सबसीडी बंद कर दी गई है, तो क्या इसके पीछे क्या कारण लगता है? अब चन्रवाव नाइडू उनना पुड़ में को सबसीडी ओच्चे धी, इपड़ो सबसीडी राटले यहाँ यही यहाँ प्रण लोगता है? 2014-2019 तक चरवाव नाइडू के सरकार में इनलोंको सबसीडी मिला था, लेकिन फ्रम 2019 कब जगन आया था ना, अब यह सबसीडी नाइ मिल रहा है इनलोंको, अभी चुनाव लड़ रहे ना, वी चुनाव आ गया है, लोगसाब एलेक्शन्स वाजन्स तो यह चुनाव में जगन आगया दो में फिर बंद कर दिया यह अच्छा, तो आपको इरिगेशन के अलावा और भी किसी चीज पे सबसीडी मिलती है, मीको इतला इरिगेशन का को नेक़ेशन को ने कहला है लाए अडिस सबसीडी लान दृस्तो नाया मिके कगडा तो मुन दून माल भूम लग को लिए उसके लिए कुछ नहीं मिल रहा है मतलब यह लोग बता रहे था कि इंशुरंस के लिए जोज तेंस के लिए आपका drip irrigation की जो सबसीडिय नहीं मिलना वो तो एक समस्या है इसके अलावा आप खिसानों की और क्या समस्या हैं मेंको drip irrigation लो इनके लाड़ी समस्या होना है तुम्सना आई दान की मैंची इंके माल समस्या होना है जगन गवर्नमेंट में अम लोग ना इंसुरेंस बनते थे वो तीन मैने में हम लोग को ना सबसेडी मिलते थे लेकिन वो चे मैने भी हो रहा है नौ मैने भी तक तो फिलाल कुछ मिल रहा है नहीं इसमें और ड्रिपका हो है ना वह बी डॉपलिकेट आ रहा है वो बोर रहा है अच्छा आप लोगों ने बताया था कि यहां पे कुछ जो पैस्टिसाइड वगरे होते हैं या में दवायां वह सबस्क्राइब को लेकर बता रहे थे कि जो राइटु भरोसा केंद्र है उसको लेकर भी आप कुछ बता रहे थे तो यह बोट रहे है कि चन्रव नाइडू के गवर्नमेंट में ना हम लोग को यूरिया यह फूरे मिलते थे अभी जगन गवर्नमेंट आने के बाद ना रहे तो बारसा केंद्र में वो पोटेशियम का पाकेट भी ना 1700 को बेश रही यह लोग तो आपने देखा कि किस तरह से यह जो किसान है यह होटी कल्चर के जो की कैश क्रॉप पे काम करते हैं वो कितने आक्रोशित हैं इस सरकार में और आपने यह भी देखा होगा कि यह किसान जो हैं यह केले के अलावा अनार, पपीता, मिर्ची, टमाटर और तर्बू जैसी फ खेतों के छोटे उसके किसान हैं तो सरकार की सबसिडी इनके लिए बहुत जरूरी है और बहुत मदद करती है